एक छोटे से गांव की कहानी है, जहां एक छोटे से लड़के का सपना था कि वह एक दिन अपने परिवार का गर्व बनेगा। उसके माता-पिता ने उसे पढ़ाई में समर्थन किया, लेकिन उनके पास कम आस्थाएं थी। वह बच्चा रात भर पढ़ाई करता रहता था और उसकी मेहनत ने उसे एक अच्छे कल की ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया। जब उसने अपनी पढ़ाई पूरी की तो उसका हृदय खुशी से भरा हुआ था। लेकिन एक दिन गांव में बड़ी सूचना सुनाई गई कि वहां का स्कूल बंद होने जा रहा है क्योंकि उसकी कमी में। लड़का निराश हो गया, लेकिन उसने हार नहीं मानी। उसने गांव वालों को जागरूक किया, सहायता मांगी और साथ मिलकर स्कूल को बचाने का कारण बना लिया। उसकी ईमानदारी और संघर्ष ने सभी को प्रेरित किया और अंत में स्कूल बच गया। उस छोटे से गांव की बच्ची ने भी उस लड़के के साथ मिलकर स्कूल को संजीवनी बूटी देने में भागीदारी दी। गांव वालों ने मिलकर एक साथ काम किया और स्कूल के लिए धन जुटाया। एक दिन जब स्कूल का पुनर्निर्माण पूरा हुआ, सभी गांववाल और बच्चे ने एक साथ हंसते हंसते स्कूल के दरवाजे खोले। सभी बच्चे और उनके परिवार ने इस जीवनदायक क्षण को धन्यवाद दिया। वह छोटा सा गांव नहीं बस एक स्कूल ही नहीं, बल्कि उसके अंदर बसे हर एक बच्चे के सपने को भी नया जीवन मिला। लड़का और लड़की ने साथ मिलकर अपने सपनों को पूरा करने का संकल्प लिया और एक नए आरंभ की शुरुआत की। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि समर्पण, साथी और संघर्ष से हर कठिनाई को पार किया जा सकता है और छोटे से गांव से लेकर पूरे समाज को एक सजीव और समृद्धि भरा भविष्य देने में हर किसी का योगदान महत्वपूर्ण है।